नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार शिक्षक भर्ती के लिए दस्तावेज सत्यापन से जुड़ा आईएमपी नोटिस जारी। बिना ओटीपी के भी अब हो सकते हैं अकाउंट से पैसे खाली। kk pathak का छात्रों के लिए नया फरमान। rahul gandhi ने लालू प्रसाद से सीखी राजनीतिक मसाला और सीक्रेट रेसिपी। हारिस राउफ की तेज रफ्तार वाली गेंदबाजी से टूटा श्रेयस अय्यर का बल्ला। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार शिक्षक भर्ती के लिए दस्तावेज सत्यापन से जुड़ा आईएमपी नोटिस जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बीपीएससी की ओर से ली गई बिहार शिक्षक भर्ती प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लिए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा अभ्यर्थियों के लिए दस्तावेज वेरिफिकेशन से जुड़ा अहम नोटिस जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के अभ्यर्थी 29 सितंबर 2023 तक अपने दस्तावेज सत्यापन की सूचना ध्यान में रखते हुए निर्धारित तिथि को सभी मूल प्रमाण पत्र, नवीनतम पासपोर्ट साइज की रंगीन फोटो, दो ऑनलाइन आवेदन पात्र, प्रवेश पत्र और सभी प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित दो छाया प्रतियों के साथ उपस्थित हो। बता दें कि आयोग की ओर से इन अभ्यर्थियों की सूची जारी की गई है, जिनकी संख्या तेईस है और सलाह दी गई है कि आयोग की वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जारी इस सूची को ध्यान से पढ़ें और सभी दस्तावेजों को समय से पहले तैयार कर ले। चेहल्लुम जन्माष्टमी पर इन कार्यों को करने से लगा रोक। चेहल्लुम और जन्माष्टमी को लेकर बिहार की राजधानी पटना के डीडीसी तनय सुल्तानिया के द्वारा विधि व्यवस्था संधारण के लिए अनुमंडलवार तैयारियों की समीक्षा की गई। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि इस वर्ष चेहल्लुम और श्रीकृष्ण जन्माष्टमी पर्व में डीजे पर 100% रोक लगा दिया जाए और साथ ही बिना अनुज्ञप्ति के जुलूस भी न निकालने दिया जाए। इसके अलावा आप लोग सूचना तंत्र को सुदृढ़ एवं सक्रिय रखें तथा संवेदनशील स्थानों पर विशेष सतर्कता मूलक कार्रवाई करने के लिए तैयार रहें। जिनके द्वारा नियम का उल्लंघन किया जाता है उन पर ड्रोन से निगरानी रखी जाए। असामाजिक तत्वों पर भी लगातार निगरानी बनाए रखें और अफवाहों को फैलने से रोकें। इसके अलावा इंटरनेट और मीडिया पर भी नजर बनाए रखें। मंदिरों के समीप पुलिस की चौकसी रखी जाए। kk pathak का छात्रों के लिए नया फरमान। इन दिनों बिहार में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के द्वारा लगातार नए फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में एक और फ-, नया फरमान kk pathak की ओर से छात्रों के लिए जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वैसे छात्र जो लगातार 15 दिनों तक विद्यालय से गायब रहते हैं उन छात्रों का नामांकन रद्द कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा किया जाता है तो सरकार को कम से कम 300 करोड़ रुपए का फायदा होगा। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है जब एक एक विद्यालय में आरडीडी, डीईओ और डीपीओ का खुद हस्तक्षेप करना होगा और हर एक छात्र छात्रा और उनके अभिभावकों से बात करनी होगी। डीईओ और डीपीओएस को अपने जिले में पांच-पांच विद्यालयों को गोद लेना चाहिए। वहीं जिस डीपीओ के कार्यक्षेत्र में कोई विद्यालय नहीं है जहां छात्र उपस्थिति 50% से कम हो तो उस कार्यक्षेत्र के बाहर का भी विद्यालय दिया जाए।
सिपाही भर्ती के पैंतालीस हजार छह सौ सड़सठ आवेदन रद्द। केंद्रीय चयन परिषद के द्वारा वेबसाइट पर एक नोटिस जारी की गई है, जिसमें यह जानकारी दी गई है कि बिहार पुलिस में इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर सिपाही भर्ती के लिए जो भी आवेदन प्राप्त हुए थे, उनमें से पैंतालीस हजार छह सौ सड़सठ आवेदन को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि इन आवेदनों को इसलिए रद्द किया गया है क्योंकि इन पैंतालीस हजार छह सौ सड़सठ आवेदनों में से चौदह हजार चार सौ चौरासी आवेदन ऐसे थे जिन्होंने रजिस्ट्रेशन तो किया था लेकिन फॉर्म सबमिट नहीं किया था, जबकि सत्ताईस हजार छह सौ बहत्तर आवेदन ऐसे थे जो स्वयं आवेदकों द्वारा रद्द किए गए हैं। वहीं तीन हजार पाँच सौ ग्यारह आवेदन ऐसे थे जो लिंग विसंगति, फोटो हस्ताक्षर विसंगति और एक आवेदक द्वारा किए गए कई आवेदनों से संबंधित विसंगति के कारण रद्द किए गए हैं। बता दें कि अभ्यर्थियों की सूची नाम व रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ वेबसाइट पर प्रकाशित कर दी गई है। एड्स रोगी पाए सरकार से ऐसे आर्थिक सहायता। बिहार सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा बिहार शताब्दी एड्स पीड़ित कल्याण योजना के तहत एड्स रोगियों को आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। हालांकि जो व्यक्ति इस योजना का लाभ पाना चाहते हैं उनके लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसे पूरा करना इच्छुक लोगों के लिए काफी जरूरी है। जिसके तहत योजना के लाभ पाने के इच्छुक लोग की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष या उससे अधिक होनी चाहिए। बता दें कि इस योजना के तहत सहायता राशि के रूप में कुल पंद्रह सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। इस योजना का लाभ लेने के लिए website H T T P S colon slash slash A A S H A K I R A N dot B I H dot N I C dot in पर जाकर आवेदन किया जा सकता है। वहीं योजना से संबंधित विस्तृत जानकारी के लिए टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छः दो छः दो पर संपर्क किया जा सकता है। एसएचओ ने मोटी रकम ले स्मैक तस्कर को थाने से किया रिहा। बिहार के पूर्णिया के एक एसएचओ का स्मैक तस्कर से सांठगांठ का थाने से छोड़ने का मामला सामने आया है, जिसमें एसएचओ के द्वारा स्मैक तस्कर से मोटी रकम लेकर थाने से छोड़ा गया है। बता दें कि उस एसएचओ की पहचान नगर थानाध्यक्ष महेश कुमार यादव के रूप में की गई है। हालांकि यह घटना सीसीटीवी फुटेज में रिकॉर्ड हो गई, जिसके बाद एसपी आमिर जावेद के द्वारा महेश कुमार यादव को निलंबित कर दिया गया है और उस पर विभागीय कार्रवाई चलाने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि इस मामले की जाँच बनमनखी एसडीपीओ द्वारा की गई थी। इस जांच में पड़ताल में यह भी जानकारी निकलकर सामने आई है कि मनोज कुमार यादव के उस स्मैक तस्कर से काफी मधुर संबंध थे। बिहार की राजधानी में शिक्षक संगठनों की आपात बैठक। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के द्वारा बिहार के सरकारी स्कूलों में जब से छुट्टियों की कटौती की गई है, तब से लगातार शिक्षकों के द्वारा इस आदेश का विरोध किया जा रहा है। इसी कड़ी में आज बिहार की राजधानी पटना के यूथ हॉस्टल में प्रदेश के तमाम शिक्षक संगठनों की एक आपात बैठक बुलाई गई है, जो कि सुबह ग्यारह बजे से शुरू हुई। वहीं इस बैठक में खत्म होने के बाद इसकी जानकारी मीडिया को दी गई। मालूम हो कि इससे पहले विभाग के इस आदेश के खिलाफ शिक्षकों के द्वारा हाथ में काला पट्टी बांधकर शैक्षणिक कार्य करते हुए विरोध व्यक्त किया गया था। इस बैठक को लेकर संघ के संयोजक का कहना है कि शिक्षक अपने मान सम्मान से कोई समझौता करने को तैयार नहीं है। आज की बैठक सरकार के अफसरशाही रवैये के खिलाफ चरणावर आंदोलन की रूपरेखा तैयार की है।
बिना ओटीपी के भी अब हो सकते हैं अकाउंट से पैसे खाली। इन दिनों बिहार में साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। इसी कड़ी में एक नई घटना सामने आई है, जिसमें साइबर अपराधी के द्वारा बिना ओटीपी के ही अकाउंट से पैसे निकाल लिए गए हैं। बता दें कि यह मामला नेहरू नगर निवासी अभिषेक कुमार सौरभ से जुड़ा है। बताया जाता है कि अभिषेक को एक कॉल आया और बताया गया कि वह साइन कंपनी का प्रतिनिधि है। इस कंपनी से जुड़ने के लिए उन्हें लिंक के माध्यम से दस रुपए का रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसके बाद अभिषेक ने लिंक को क्लिक कर अपनी डिटेल डाल दिया। लेकिन इसके बाद उन्हें ओटीपी आया, लेकिन उन्होंने शेयर नहीं किया, लेकिन फिर भी उनके खाते से इकतीस हजार की निकासी हो गई। वहीं इसके अलावा पत्रकार नगर थाना क्षेत्र के हनुमान नगर निवासी दो भाई महेंद्र और जितेंद्र के खाते से साइबर शातिरों ने दो दशमलव दो लाख रुपए की निकासी कर ली है। ऑटो संघ ने किया ऐलान, पाँच सितंबर को पटना बंद। ऑटो चालकों के द्वारा अपनी मांग को लेकर 5 सितंबर को पटना बंद का ऐलान किया गया है। मालूम हो कि ऑटो चालक के द्वारा पटना जंक्शन स्थित टाटा पार्क ऑटो स्टैंड को हटाने के विरोध में शुक्रवार से ही विरोध कर रहे हैं और उनका यह विरोध आज यानी कि रविवार को भी जारी रहा। ऐसे में इस हड़ताल की वजह से बीते तीन दिनों से पूर्वी पटना के सभी इलाकों में परिचालन पूरी तरह से ठप है, जिससे कि लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ऑटो रिक्शा चालक संघ के अध्यक्ष पप्पू यादव के अनुसार सरकार और प्रशासन की ओर से ऑटो चालकों को प्रताड़ित किया जा रहा है। स्टैंड हटा देने से उनकी रोजी रोटी पर असर हुआ है। वे कहां से ऑटो चलाएंगे और पार्किंग में लगाए, इसकी कोई व्यवस्था नहीं की गई है। उन्होंने इसे प्रशासन की मनमानी करार दिया है, जिससे हजारों लोगों की आजीविका छीन गई है। लेकिन इस बीच बिहार राज्य ऑटो रिक्शा टेम्पो चालक संघ के महासचिव राजकुमार झा समेत तमाम संघ के सदस्य शनिवार को पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव से मिले। उन्होंने बताया कि उन्हें आश्वासन मिला है कि जल्द ही समस्या का निदान किया जाएगा। 40 लाख से अधिक विद्यार्थी लाभार्थी योजनाओं से हो सकते हैं बाहर। सूबे में कक्षा एक से बारहवीं तक के 40 लाख से अधिक बच्चे ऐसे हैं जिनका इस सत्र में नाम मेधा सॉफ्ट पर नदारद है। ऐसे में इन बच्चों को लेकर ऐसी आशंका जताई जा रही है कि ये बच्चे स्कूल योजनाओं से बाहर हो सकते हैं। इसको लेकर विभाग की ओर से राज्य के सभी जिलों से जवाब मांगा गया है कि ये बच्चे स्कूल में हैं या नहीं, या दोहरे नामांकन की प्रक्रिया चल रही है। मालूम हो कि राज्य में अरवल और गोपालगंज ऐसे दो जिले हैं जहां सबसे कम बच्चों की जानकारी दी गई है। इसको लेकर डीपीओ समग्र शिक्षा अभियान विभा कुमारी के द्वारा कहा गया है कि राज्य के सभी प्रखंडों के बीईओ और स्कूलों के हेडमास्टर को दो दिन का समय दिया गया है, जिसमें वो डाटा मिलान का काम करेंगे और आगे किसी भी स्कूल में किसी बच्चे को लेकर किसी तरह की योजनाओं के लाभ को लेकर दावेदारी आती है तो उसकी वसूली संबंधित हेडमास्टर से की जाएगी। rahul gandhi ने लालू प्रसाद से सीखी राजनीतिक मसाला और सीक्रेट रेसिपी। लालू प्रसाद अक्सर अपने अंदाज के लिए पसंद किए जाते हैं। इसी कड़ी में कांग्रेस नेता rahul gandhi के द्वारा लालू यादव से जुड़ा एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर किया गया है, जिसमें rahul gandhi लालू यादव से मटन बनाना सीख रहे हैं। वहीं इस वीडियो में लालू यादव के द्वारा rahul gandhi को अपने हाथ का मटन खिलाने के साथ राजनीतिक मसाला का मतलब भी समझाते हुए देखा जा रहा है। वे कह रहे हैं कि संघर्ष करना चाहिए और अन्याय के खिलाफ लड़ना चाहिए। इस वीडियो में लालू यादव वह भी कहते हैं कि उन्हें बिहार के पकवानों के अलावा थाई फूड भी काफी पसंद है।
बता दें कि वीडियो लालू प्रसाद की बेटी मीसा भारती के दिल्ली स्थित आवास का है। मालूम हो कि इस वीडियो को rahul gandhi के द्वारा एक्स पर भी शेयर किया गया था, जिसे पूर्व में ट्विटर कहा जाता है। आरसीपी सिंह ने जेडीयू के पोल खोल अभियान पर दिया बयान। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में बीजेपी की ओर से भी बिहार में बूथ स्तर तक मजबूत करने के लिए बैठक की जा रही है। वहीं इस बैठक में बीजेपी नेता आरसीपी सिंह के द्वारा जेडीयू पार्टी पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक का चुनाव सब एक साथ ही हुआ। जब दोनों चुनाव एक साथ होता है तब चुनावी खर्च कम होता है और प्रशासनिक मुश्किलें भी कम होती हैं। केंद्र की जो सोच है लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव एक साथ कराने की, मैं उसके पक्ष में हूं और यह होना भी चाहिए। अब इस बात को लेकर महागठबंधन के पेट में दर्द होना स्वाभाविक है। उन्होंने कहा कि उन्हें यह पता है कि अगर लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ होता है तो कहीं के नहीं रहेंगे। जिसकी पोल खुद जनता ने खोल कर रख दिया हो, वह बीजेपी के खिलाफ पोल खोल कार्यक्रम चला रहे हैं। पप्पू यादव ने बिहार छोड़ने का किया बड़ा ऐलान। बीते दिन शनिवार को जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो पप्पू यादव के द्वारा वन नेशन वन इलेक्शन और संसद के विशेष सत्र को लेकर केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव पर भी जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि जिस दिन हमारी सरकार बनेगी तो हम one nation one state every one employment की बात करेंगे। हर परिवार को नौकरी नहीं दे पाऊंगा तो 50 लाख के रोजगार की गारंटी दूंगा। ऐसा यदि मैं नहीं कर पाया तो आजीवन राजनीति ही नहीं बल्कि बिहार भी छोड़ दूंगा। उन्होंने कहा कि मैंने अटल बिहारी वाजपेयी के अलावा किसी की तारीफ नहीं की है। नरेंद्र मोदी की तारीफ अगर मैंने किया हो तो उसका प्रमाण दिखा दीजिएगा तो मैं बिहार छोड़ दूंगा। उन्होंने कहा कि चमड़े का मुंह है, कुछ भी नहीं बोल दीजिए, मैं लालू नीतीश नहीं हूं। नरेंद्र मोदी को one election one election patch Narendra Modi को वन नेशन वन इलेक्शन के बजाय one nation one education system को लागू करना चाहिए। हारिस राउफ की तेज रफ्तार वाली गेंदबाजी से टूटा श्रेयस अय्यर का बल्ला। बारिश की वजह से बीते दिन भारत और पाकिस्तान के बीच हो रहा मुकाबला रद्द हो गया। ऐसे में दोनों टीमों को एक-एक पॉइंट दिया गया है। इसके साथ ही 3 पॉइंट्स के साथ पाकिस्तान की टीम सुपर 4 में पहुंच गई है। वहीं अगर भारत की बात करें तो अगर भारत नेपाल से हार जाता है तो एशिया कप से बाहर हो जाएगा। ऐसे में सुपर 4 में पहुंचने के लिए इंडिया को हर हाल में नेपाल से मैच जीतनी होगी। लेकिन बीते दिन हुए इस मैच में स्टार पेसर हारिस रऊफ की तेज रफ्तार वाली गेंदबाजी ऐसी थी कि जिससे श्रेयस अय्यर का बल्ला टूट गया। हालांकि उसके बाद भी बॉल बाउंड्री पार चली गई। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह आठ रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ।
आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव आठ नौ रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव नौ पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, गोनर शर्मा, रंगीला भान प्रकाश, मोहम्मद फहीम, धनंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, सुशील कुमार मोदी, नुनू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, दयानंद कुमार, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद सकीर हुसैन, रविशंकर, राजकिशोर महतो, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में मौसम की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।